हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एकदम चटपटा और टेस्टी सा नाश्ता। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। video पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज का नाश्ता हम ब्रेड से बनाने वाले हैं। तो ये चार ब्रेड हमने ले लिए हैं, तो इन्हें साइड में रख लेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, मिक्सी का एक जार ले लेंगे और इन ब्रेड को छोटे छोटे पीस करके और इसे मिक्सी के जार में डाल लेंगे। तो ऐसे छोटे छोटे पीस करके चारों ब्रेड को तोड़ लेंगे। तो ये चारों को तोड़ दिया, इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए आप, हमने ग्राइंड कर लिया इसको। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक बाउल ले लेंगे और बाउल में इसे डाल देंगे। तो ये सारा ही हमने बाउल में डाल दिया। उसके बाद ये सोया बड़ी जो होती है, सोयाबीन की बड़ी, वो हमने एक कटोरी भिगो के रख दी थी दस पंद्रह मिनट पहले। तो इसका पानी हमने निकाल दिया है और इसको मिक्सी का जार में डाल लेंगे। और उसके बाद चार फली हम लहसुन की डालेंगे इसमें और तीन से चार हरी मिर्ची डाल देंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे, बारीक सा पीस लेंगे, मतलब ज़्यादा बारीक भी नहीं पीसेंगे। तो ये आप देखिए हल्का दरदरा सा है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने ब्रेड क्रम्स बनाए थे इसमें से थोड़ा सा निकाल के हम अलग रख लेंगे। तो इसका इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। तो तीन चार चम्मच हम ये अलग रख लेते हैं। और उसके बाद जो हमने बड़ी को पीसा था सोयाबीन की, उसको हम इसमें डाल देंगे। और एक उबला हुआ आलू हमने लिया है, तो इसको हम ग्रेट करके इसमें डाल देंगे। बहुत अच्छा टेस्टी बनता है ये नाश्ता, तो एक बार ट्राई कीजिएगा। उसके बाद हम नमक डालेंगे इसमें, थोड़ा सा स्वाद के अनुसार ही डालेंगे। थोड़ा चाट मसाला डालेंगे आधी छोटी चम्मच, थोड़ा सा ये गरम मसाला डाल लेंगे। उसके बाद आधी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे, खाते हो तो डालिएगा, जो चीज़ें आप ना खाते हो। थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर डाल लेंगे और थोड़ा हरे धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे कट करके। उसके बाद हम इसमें दो चम्मच चावल का आटा डाल रहे हैं, तो आप चाहें तो बेसन भी डाल सकते हैं इसमें, ये तो अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ऐसे करके। तो इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। तो इसमें जो हमने आलू डाला है उबला हुआ और जो वो सोया बड़ी है, तो उसमें ही काफ़ी सारी नमी हो जाती है, तो उसी से हम इस डो को बढ़िया सा बना लेंगे ऐसे करके मसलते हुए, ताकि मसाले भी अच्छे से मिक्स हो जाएं और ये अच्छा सा एकदम सॉफ्ट सा डो बन जाए। तो ऐसे ही मसलते हुए और बढ़िया सा इसका डो बन के तैयार हो गया है, तो आप देख सकते हैं। तो उसके बाद हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और थोड़ा थोड़ा ले लेंगे ये डो। तो ऐसे करके और कोई सी भी शेप, जो भी शेप आपको पसंद हो वो आप दे सकते हैं। तो हम इसे टिक्की की तरह ही बना रहे हैं। तो ऐसे गोल कर लेंगे। तो ये आप देखिए बढ़िया सा बन के कोई भी झंझट नहीं है। तो सारी बना के हमने तैयार कर दिए हैं। तो एक छोटी सी तैयारी कर लेंगे। तो दो चम्मच हमने मैदा लिया है इसमें और थोड़ा सा नमक डाल लेंगे, थोड़ा सा हम अजवाइन डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे इसको। उसके बाद पानी डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके और इसका एक बढ़िया सा घोल बना लेंगे। तो ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं बनाएंगे, ज़्यादा पतला भी नहीं, तो थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालेंगे। एक साथ पानी डालेंगे तो इसमें गुठलियाँ गुठलियाँ रह जाएंगी। तो ऐसे मसलते हुए बढ़िया सी चम्मच से और इसका एक घोल बना लेते हैं। तो ये आप देखिए बढ़िया सा घोल बन के तैयार हो गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमने टिक्कियाँ बनाई हैं वो हम ले लेते हैं और इसको इसमें डुबो देंगे। अच्छे से इसको कोट कर लेंगे ऐसे करके और उसके बाद इसे हाथों से उठा के और ऐसे करके, और जो ब्रेड हमने बचाई थी, थोड़ा सा क्रम्स बचाए थे, वो इसीलिए बचाए थे, तो इस इसको हम अच्छे से कोटिंग कर लेंगे। ये आप देखिए बढ़िया सा बनके सारे ही तैयार हो गए हैं। तो चलते हैं गैस की तरफ। तो इधर हमने तेल गरम करने पहले ही रख दिया था, तो तेल अच्छा गरम हो गया है। तो एक एक करके डाल देते हैं। तो जितनी भी इसमें आएंगी उतनी हम डाल लेते हैं। और गैस को हम मीडियम पे ही रखेंगे, ज़्यादा कम भी नहीं करेंगे, ज़्यादा हाई भी नहीं करेंगे। तो थोड़ी देर बनने देंगे इसको एक साइड से, उसके बाद ही हम इसको पलटेंगे। तो ये आप देखिए कितना बढ़िया सा कलर आने लग गया है इसमें। तो ऐसे ही करके और दूसरी साइड से भी अच्छे से सेक लेंगे, दो तीन बार पलट लेंगे इसको, तो एकदम करारी सी बन जाएंगी। तो ये आप देखिए बिल्कुल बढ़िया सी बनके तैयार हो गई हैं। तो हमने एक दो बार इन्हें पलट पलट के अच्छे से सेक लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे उतार लेंगे क्योंकि ये ज़्यादा जल जाएंगे फिर। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी दिख रही हैं। तो साइड में थोड़ा सा रोक लेंगे, जो भी तेल होगा इसमें तो वो निकल जाएगा और एक एक करके उतार लेंगे ऐसे ही करते हुए। तो ये पूरा ही नाश्ता बनके हमारा तैयार हो गया है। अगर video थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। ये आप देखिए कितना बढ़िया सा बनके तैयार हो गया है। तो इसे सॉस और चटनी के साथ खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। Thank you.